नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel PAWAN HISTORY CLASSESS में। साथियों, आज हम फर्रूखसियर के बारे में जानेंगे, मुगल साम्राज्य से संबंधित कि उन्होंने किस प्रकार से शासन किया था और किस प्रकार से उनको शासन मिला था। ठीक है, इनसे संबंधित क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं पेपरों में, वो हम अपने आने वाली वीडियो के माध्यम से आप लोगों को कराएंगे। जान लेते हैं ये जो फर्रूखसियर है क्या है, ये इनके शासन के समय को आप उत्तरकालीन मुगल शासन भी बोल सकते हैं। होता क्या है, बहादुर शाह, बहादुर शाह प्रथम जब सुल्तान बनते हैं तो उनके पुत्र होते हैं, चार पुत्र होते हैं, जहांदार शाह, अजीम उस्मान, जहान शाह और रफीउस्सान। तो चार पुत्र होते हैं। तो होता क्या है, बहादुर शाह प्रथम के मरने के तुरंत बाद इनमें होता है उत्तराधिकारी का युद्ध। उत्तराधिकारी का युद्ध इतना भयानक होता है कि यानी कि शासन यानी सत्ता गद्दी को पाने के चक्कर में ये जो लोग हैं अपने पिता को नहीं दफना पाते, यानी अंतिम संस्कार नहीं कर पाते, और लगभग एक माह तक उनका उसका मृत शरीर रखा रहता है। जब उत्तराधिकारी का संघर्ष समाप्त होता है, यानी जहांदार शाह सुल्तान बनता है, तब जाकर इसके पिता का यानी बहादुर शाह प्रथम का अंतिम संस्कार होता है। जहांदार शाह के समय में क्या था, इनका जो वजीर था जुल्फिकार खां था, किसका, जहांदार शाह के समय में। और शासन 1712 से लेकर 1713 ईस्वी तक उसने शासन किया था। इसमें क्या है, जो एक शक्ति उभर कर आई थी जो थे सैयद बंधु, जिन्हें किंग मेकर के नाम से भी जाना जाता है और नृप निर्माता के नाम से भी उसे जाना जाता है। वो क्या करते थे कि उनके अंतर्गत, क्यों, क्योंकि वो जहांदार शाह के समय में क्या थे, उन्हें 3000 का अब्दुल्ला खां और हुसैन खां, ये दो भाई थे, इनके बारे में भी जान लेते हैं। ये दो भाई थे अब्दुल्ला खां और हुसैन खां। अब इन्हें जहांदार शाह के समय में क्या, अब्दुल्ला खां को 3000 का मनसब और हुसैन खां को 2000 का मनसब दिया हुआ था। ठीक है, ये जो हुसैन है, हुसैन अली खां, ये उस समय क्या था, पटना का उप गवर्नर था, यानी बिहार सूबे का। और अब्दुल्ला खां जो था वो कहाँ था, वो इलाहाबाद का सूबेदार यानी नायक था उस समय। अब होता क्या है, ये अपनी ताकत का विस्तार करते हैं, शक्ति का विस्तार करते हैं। और अब शक्ति का विस्तार करके ये क्या करते हैं, फर्रूखसियर जो था अजी उस्मान का पुत्र, अजीम उस्मान का पुत्र था फर्रूखसियर। वो क्या करते हैं, फर्रूखसियर सैयद बंधुओं के द्वारा, सैयद बंधुओं के द्वारा ये जो है जहांदार शाह को हटाकर उसकी हत्या करवा देते हैं। अब जहांदार शाह की हत्या के बाद अगला जो सुल्तान बनता है वो फर्रूखसियर बनता है। ठीक है, अगला सुल्तान कौन, फर्रूखसियर। अब फर्रूखसियर जब सुल्तान बनता है तो वो बना किसके द्वारा था, किंग मेकर, नरप निर्पाता यानी सैयद बंधुओं के द्वारा। अब सैयद बंधु कौन थे, वो ब्रहा के, ब्रहा का जो क्षेत्र था उसका जो सूबेदार था, ब्रहा का सूबेदार था सैयद मियां यानी अब्दुल्ला खां। इनके पिता का भी नाम, सैयद बंधुओं के पिता का नाम भी अब्दुल्ला खां था। उसके दो पुत्र थे, अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां, जो कि सैयद बंधु के नाम से इतिहास में प्रसिद्ध होते हैं। ये क्या करता है, ये फर्रूखसियर के फरीक, फर्रूखसियर का सहयोग करते हैं और जहांदार शाह को हटाकर उसके मृत्यु कर देते हैं। अब जहांदार शाह जो है शासन संभालता है इनके सहयोग से, लेकिन शासन के दौरान वो क्या करता है, जहांदार शाह अब्दुल्ला खां को तो वजीर का पद देता है और हुसैन अली खां को किसका पद, मीर बख्शी का पद देता है। ठीक है, इनका पद मिलने के बाद में फर्रूखसियर शासन संभालता है। आप इनके काल को, यानी ये जो सैयद बंधुओं का काल जो था, इनका जो काल था 1713 से लेकर 1721 तक का जो समय था वो इन्हीं सैयद बंधुओं का समय था। लेकिन सुल्तान जो थे वो फर्रूखसियर थे।
तो मेरे प्यारे साथियों, चैनल नया है, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें। तो अब फर्रूखसियर के बारे में जान लेते हैं कि आखिरकार इन्होंने शासन किस प्रकार से किया था, इनसे संबंधित क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाएंगे वो पेपरों में, वो हम अपने आने वाली वीडियो के माध्यम से आप लोगों को कराएंगे। अब होता क्या है कि देखो 21 तक का समय, 1721 तक का समय जो था वो सैयद बंधुओं का ही समय था। ये जिसको भी चाहते थे, जिसका भी सहयोग करते थे, वही सुल्तान बन जाता था और उसके बदले ये अच्छे-अच्छे पद ले लेते थे। अब इन्हें पद मिलता था यानी कि अधिकार, तो ये क्या करते थे, अपनी मनमानी करते थे। लेकिन सुल्तान नाम मात्र के लिए ही सुल्तान था, ठीक है। अब देखो फर्रूखसियर जो था, फर्रूखसियर 1713 ईस्वी में सुल्तान बनता है और 19 ईस्वी तक शासन करता है। इसे सुल्तान बनाने में सबसे ज्यादा जो सहयोग था वो सैयद बंधुओं का था। सैयद बंधु जो थे, इसके समय में क्या हुआ, अब्दुल्ला खां जो था, ठीक है ना, अब्दुल्ला को इसने क्या बनाया था, फर्रूखसियर ने वजीर, और हुसैन अली को बनाया मीर बख्शी। अब उस समय फर्रूखसियर के समय में तीन गुट हो गए, तुरानी, ईरानी और हिंदुस्तानी मुसलमानों का गुट, और तीनों ही सक्रिय गुट थे, ठीक है। तो जो ईरानी थे वो फारस के थे, तुरानी जो थे वो मध्य एशिया के थे, और हिंदुस्तानी जो थे वो बाहर के मुसलमान थे, लेकिन हिंदुस्तान में पैदा हुए थे, एक गुट उनका था, ठीक है। तो इसमें क्या है कि तुरानी जो अमीर था, किसने, फर्रूखसियर ने तुरानी अमीर, भाई जहांदार शाह के समय में वजीर कौन था, जुल्फिकार खां। लेकिन जब सैयद बंधुओं ने इसका सहयोग किया, ठीक है, तो कौन हो गया, <clears throat> वजीर हो गया अब्दुल्ला और मीर बख्शी हो गया हुसैन अली। इसने क्या करा, फर्रूखसियर ने तुरानी अमीर निजामुल मुल्क और चिकलिच खां, चिकलिच खां को, क्या, एक तो तुरानी अमीर निजामुल मुल्क और चिकलिच खां को दक्कन में जो मुगलों के सूबे थे, दक्षिण यानी दक्षिण भारत की तरफ छह मुगल सूबे थे, उनकी सूबेदारी इन लोगों को दे दी। इन लोगों को देने के बाद में अब शासन तो हो गया इनके फर्रूखसियर के अधिकार में, लेकिन अब जो जहांदार शाह का वजीर था, अब वो क्या करता है, भाई वो भी तो वजीर था, सुल्तान ही तो बदल गए, तो अब ये भी षड्यंत्र शुरू करता है। तो ये षड्यंत्र को खत्म करने के लिए फर्रूखसियर जुल्फिकार खां की हत्या करवा देता है। अब जुल्फिकार का समस्या हो जाती है खत्म, क्योंकि उस वजीर की हत्या करवा दी। ये जो था फर्रूखसियर, इसने 1717 ईस्वी में क्या करा, ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापारिक अधिकार दे दिए। किसके? व्यापारिक अधिकार दे दिए। और क्या दिया भैया, 1717 ईस्वी में तो व्यापारिक अधिकार दिए, और बंगाल में, केवल बंगाल में, याद रखना अभी पूरा नहीं, केवल बंगाल में तीन हजार, तीन हजार वार्षिक सालाना, वार्षिक कर के बदले, यानी सालाना तीन हजार रुपए वार्षिक कर के बदले इसने बंगाल में व्यापार का भी अधिकार दे दिया। फरीक जो फर्रूखसियर है, ये इतिहास में घृणित कायर के नाम से भी जाना जाता है। किसके? घृणित कायर के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके समय में जो सत्ता में पावर थी सबसे ज्यादा, वो थी सैयद बंधुओं के पास। सैयद बंधु क्या करते हैं, सबसे पहले मारवाड़ के राजा थे अजीत सिंह, मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को ये हरा देते हैं। अब इनके हारने के बाद में क्या करता है अजीत सिंह, अपनी पुत्री का विवाह फर्रूखसियर से कर देता है। मैंने बताया सैयद बंधुओं के बारे में भी, क्योंकि एक 1713 से लेकर 21 तक का जो समय है वो इन्हीं का युग था। सुल्तान चाहे कोई भी हो, लेकिन युग इन्हीं का था। इनके समय में लगभग बहुत सारे सुल्तान बदले भी, जैसे जहांदर शाह, फिर आते हैं फर्रूखसियर, फिर इनका समय इन्हीं के साथ साथ में चलता रहता है। ठीक है, अब यह होता क्या है कि सत्रह सौ सोलह, सोलह ईस्वी में फर्रूखसियर के द्वारा क्या, फर्रूखसियर के द्वारा क्या होता है, बंदा बहादुर के खिलाफ, बंदा बहादुर जो था उसके खिलाफ ये एक अभियान शुरू करता है फर्रूखसियर, लेकिन किसके कहने पर, सैयद बंधु सहयोगी। तो गुरदासपुर के पास में गुरदास नंगल किला, गुरदासपुर के पास में गुरदास नंगल किले पे ये क्या बंदा बहादुर को हराता है और उसे मार डालता है। यानी बंदा बहादुर ने जो सिक्कों का गौरिल्ला युद्ध छेड़ा हुआ था, मुगलों को परेशान करता था, वो फर्रूखसियर, फर्रूखसियर के साम्राज्य के समय में मारा जाता है 1716 ईस्वी में। अब सैयद बंधुओं के कहने पर अगर क्वेश्चन आता है जजिया कर किसने समाप्त किया, जजिया कर बहुत सारे अकबर ने भी कम, अ, खत्म करने की कोशिश करी, लेकिन पूर्ण रूप से खत्म नहीं कर पाया।
लेकिन जजिया कर को किसके कहने पर? सैयद बंधुओं के कहने पर फर्रूखसियर ने जजिया कर को समाप्त कर दिया। ठीक है, अब क्या है, क्योंकि सैयद बंधुओं का समय था, सुल्तान फर्रूखसियर थे। इसने क्या करा, सैयद बंधु ने एक गल्ला व्यापारी था रतन चंद्र। रतन चंद्र क्या था, ये व्यापारी था, गल्ला व्यापारी था। इस गल्ले व्यापारी को राजा की उपाधि दी थी। ठीक है, सुल्तान फर्रूखसियर ही है, लेकिन सबसे ज्यादा पावर कौन लेता है? सैयद बंधु। अब ये क्या करता है भाई, इनकी शक्ति को देखते हुए फर्रूखसियर भी क्या करता है, अपने चिंतित हो जाता है। चिंतित हो जाता है तो इनकी शक्ति को कम करने के लिए ये क्या करता है, षड्यंत्र करते हैं। क्योंकि तीन गुट सक्रिय थे, तुरानी, ईरानी और भारतीय मुसलमानों का गुट। ठीक है, अब क्या होता है कि इनकी शक्ति को कम करने के लिए, जैसे ये सैयद बंधुओं की पावर को कम करने के लिए फर्रूखसियर सोचता है, चिंतित होता है, तो ये क्या करते हैं, 1719 में क्या करते हैं, साहू से संधि करते हैं मराठों से। अब ये मराठों से संधि कर लेते हैं सैयद बंधु, और क्या करते हैं, संधि करने के बाद में दक्कन में जो जो छह मुगल सूबे थे, छह मुगल सूबे थे जो कि जहांदार शाह ने उनको भेजा था। अब उनमें क्या था, चिकलिच खां, और इनको भेज दिया। ठीक है ना, तो इन छह मुगल सूबों में से चौथ और सरदेशमुखी का वसूल करने का अधिकार इन्हें दे दिया। जबकि जहांदार शाह के बहादुर शाह प्रथम के समय में क्या था कि चौथ मराठा लेंगे तो सरदेशमुखी क्या मुगल वसूलेंगे, वो दो परक नीति थी उनकी। अब ठीक है, यहां से ये वसूलने का अधिकार मराठों को दे देता है। मराठे क्या करते हैं, इनको सैयद बंधुओं को सहयोग देते हैं कि जब भी तुम्हें जरूरत पड़ेगी तो हम तुम्हारी मदद करने के लिए आएंगे। अब सैयद बंधुओं को इन चीज की, इस चीज का जानकारी हो गई थी कि फर्रूखसियर तुम्हारे प्रति कोई ना कोई षड्यंत्र शुरू कर चुके हैं, तो उसी को देखते हुए इन्होंने मराठों से संधि कर ली और दक्षिण के यानी दक्कन के दो छह सूबे थे उनमें चौथ और सरदेशमुखी मराठों को वसूलने का अधिकार दे देता है, जो कि पहले मुगल सैनिकों के द्वारा वसूला जाता था। अब मराठों ने भी फिर क्या करा, 19 जून 17 को 19 में, ठीक है, अब सैयद बंधुओं ने इनसे सहयोग मांगा और मराठों ने इसकी हेल्प सहायता की और फर्रूखसियर को, याद रखना 19 जून 1719 में फर्रूखसियर को हटाकर उसकी हत्या कर दी।
फर्रूखसियर को हटाकर इसकी हत्या कर दी। इसके बाद सैयद बंधुओं ने, सैयद बंधुओं ने अगला सुल्तान चुना। अगला सुल्तान कौन चुना? रफी उद दराज, दर्जात, सॉरी, रफी उद दर्जात को ये मुगल सिंहासन की गद्दी पर बैठाते हैं। लेकिन होता क्या है, वो ज्यादा दिन तक शासन नहीं कर पाते और क्षय रोग के कारण, क्या क्षय रोग के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। अब इसके बाद में कौन अगला जो सुल्तान बनता है इनके द्वारा रफीउद्दौला, कौन बनता है? रफीउद्दौला अगला सुल्तान बनता है जो कि गद्दी पर बैठता है। इसने क्या करा, इसने शाहजहां सानी, शाहजहां सानी की उपाधि धारण की। किसकी? शाहजहां सानी की उपाधि धारण की। इसे शाहजहां द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। किसके नाम से? शाहजहां द्वितीय के नाम से भी इसे जाना जाता है। लेकिन अकस्मात होता क्या है, इसकी मृत्यु भी, इसकी मृत्यु भी क्षय रोग से हो जाती है। लेकिन मैं आपको वो सारी जानकारी देने की कोशिश करूंगा जो भी महत्वपूर्ण है और जो कि पेपरों में पूछी जा सकती है। लेकिन कुछ इतिहासकार क्या करते हैं, कुछ इतिहासकारों का कहना यह है कि इनके बाद यानी शाहजहां द्वितीय के बाद यानी शाहजहां सानी, ठीक है ना, रफीउद्दौला के बाद में क्या था, ने, नेकुसियर और इब्राहिम, ठीक है ना। इनका कहने का तात्पर्य यह है इतिहासकारों का कि रफीउद्दौला के बाद में नेकुसियर और इब्राहिम की गणना, यानी इसके बाद में नेकुसियर और इब्राहिम भी सुल्तान बने थे, यानी गद्दी पर बैठे थे, ठीक है ना। लेकिन ये कुछ इतिहासकारों का मानना है। मुझे ये भी जानकारी थोड़ी महत्वपूर्ण लगी, इसलिए मैंने ये जानकारी भी आप लोगों को साझा की। तो मेरे प्यारे साथियों, उम्मीद करता हूं फर्रूखसियर से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य थे उनके बारे में आपको विस्तार से जानकारी मिली होगी। पेपरों में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हम अपने आने वाले वीडियो के माध्यम से आप लोगों को कराएंगे। मेरे प्यारे साथियों, चैनल नया है, इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप हमारी सारी वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद।